फिल्म रात विद्या से पूछे गए बेडरूम सीक्रेट्स किसे डेट कर रहे ब्रावो हाल ही में तुम्हारी सुलो एक ट्रेस ने करण जोहर के रेडियो शो करण कॉलिंग में अपने बेडरूम सीक्रेट खोले वहीं दूसरी ओर क्रिकेटर ड्वेन ब्रावो एक बॉलेवुड एक ट्रेस को डेट कर रहे हैं विद्या बालन अपनी बेहतरीन अदाकारी, बोल्ड अंदाज और बेबाग भयानों के चलते पहचानी जाती हैं हाल ही में तुम्हारी सुलो एक ट्रेस ने करण जोहर के रेडियो शो करण कॉलिंग में अपने बेडरूम सीक्रेट खोले करण जोहर का शो इसके कई रंग थीम पर बेस्ट था इस दौरान करण ने विद्या बेडरूम सीक्रेट को लेकर रेपिट फायर राउंड शुरू किया इस दौरान उन्होंने पहला सवाल किया कि बेडरूम में लाइट्स खुली रखना पसंद करती हैं या बंद विद्या इस सवाल पर खिलखला कर हंस पड़ी अलाकि उन्होंने बाद में जवाब दिया कि उन्हें डिम लाइट, हलकी रोशनी, पसंद है IPL में चन्नाई के लिए खेलने वाले डवीन ब्रावो इन दिनों बॉलिवुड एक ट्रेस के साथ अफियर को लेकर चर्चा में छाय हुए हैं स्पोर्ट बायर की रिपोर्ट के मुताबिक ब्रावो टीवी सीरीज इन साइड एज की एक ट्रेस नताशा सूरी को डेट कर रहे हैं पिछले दिनों दुनों स्टार्स को कॉफी शॉप में देखा गया था नताशा कई बार IPL मैच देखने जा चुकी हैं उन्हें स्टेडियम के वी आई पी बॉक्स में बैठे देखा गया था नताशा 2006 में मिस इंडिया का खिताब जीत चुकी हैं वरुन दवन स्टार फिल्म अक्टूबर बॉक्स आफिस पर लगातार अच्छी कमाई कर रही है फिल्म को एक टचिंग लव स्टोरी के रूप में देखा जा रहा है ये अपनी रिलीज के पांचवें दिन ही लागत के करीब पहुँच गई है फिल्म क्रिटिक और जानकार तरण आदाश के अनुसार फिल्म ने मंगलवार तक 25.56 करोड रुपे का कारोबार किया है जबकि फिल्म का बजटलग भक 30 करोड बताया जा रहा है अक्टूबर ने मंगलवार को 2.6 करोड रुपे की कमाई की है सोशल मीडिया पर बलिवुट स्टार्स का ट्रोल होना आज का लाम है हाल ही में अभिशेक बच्चन को इसका शिकार होना पढ़ा एक शक्स ने ट्विटर पर अभिशेक पर उनके माता-पिता के साथ रहने को लेकर कमेंट किया अक्सरवाद विवाद से दूर रहने वाले अभिशेक ने इस पर उस शक्स को करारा जवाब भी दिया है ट्विटर पर स्टिल यंगेस्ट नाम के एक यूजर ने अभिशेक को लिखा कि इस बात का आप बुरा मत मानिएगा आप आज भी अपने माता-पिता के साथ रहते हैं जमाना आप पर हनसता है ऐसा नहीं है कि अभिशेक पहले ट्रूलर्स के निशाने पर नहीं आए मगर वो ज्यादा प्रतिक्रियाद देना पसंद नहीं करते लेकिन इस बार उन्होंने शांत ना रहते हुए उलटा जवादेने का विकल्प अपनाया स्टार प्लस के पॉपुलर टीवी शो ये है मुहवते में 5 साल से संतोष तोशी का किरदार निभाने वाली एक ट्रेस शेहनाज रिजवान शो को जल्द छोडने वाली है उन्होंने शो में अपने कॉमेडी अंदाज में एक समझदार सास का किरदार निभाकर शेहनाज ने किरदार को यादगार बना दिया शो छोड़ने की वजह कुछ है जाने पर उन्होंने बताया कि मैं किसी प्रोफेशनल कारण की वजह से शो को अलविदा नहीं कह रही हूँ शो परसनल वजहों से छोड़ा है